Bihar के all University के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बड़ी खबर। जी हां दोस्तों, आने वाला सभी परीक्षा होगा रद्द। जी हां, सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना निर्धारित किया गया है। Bihar के चाहे कोई भी University हो, वीर कुंवर सिंह University हो या मगध University हो, जेपी University हो या पूर्णिया University हो या कोई भी B R A B U University हो, कोई भी University हो, सभी स्टूडेंट्स के लिए बड़ी चेतावनी और बहुत ही बड़ी खबर निकल कर आया है। जी हाँ, Bihar के all University के छात्रों के लिए बहुत ही बड़ा अपडेट आया है। न्यू नोटिस जारी कर दिया गया है। Bihar के शिक्षा मंत्री ने अभी अभी नया एक्शन लिया है, न्यू गाइडलाइंस जारी कर दिया गया है Bihar के सभी स्टूडेंट्स के लिए। जी हाँ, लगातार Bihar में केसेस बढ़ते जा रहे हैं, जिसको लेकर यूनिवर्सिटियां जो है पूरी तरह से बंद करने का आदेश जारी कर दिया गया है। दोस्तों, आपको मैं बताना चाहूँगा कि परीक्षा जो होने वाली है या जिनका परीक्षा हो रहा है वो तो ठीक है, लेकिन जिनका परीक्षा होने वाला है उनका परीक्षा पूरी तरह से कैंसिल होगा। जी हाँ, इसमें आप लोग अगर कुछ सोच रहे होंगे कि आप लोगों का परीक्षा कोई गाइडलाइंस के अनुसार लिया जाएगा तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, आप लोगों का परीक्षा पूरी तरह से रद्द होगा यानी कैंसिल होगा। अब एक चांस और है जो आप लोगों का परीक्षा हो सकता है, जानते हैं किस चांस है, आपको मैं बताना चाहूँगा। स्टूडेंट्स के लिए एक बड़ी राहत भी है, ठीक ना। परीक्षा आप लोगों को बताना चाहूँगा कि मग-, अ, सभी विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक ने शिक्षा मंत्री को एक गाइडलाइंस के अनुसार एक पत्र लिखा है कि स्टूडेंट्स का परीक्षा असाइनमेंट द्वारा लिया जाए। ठीक है, असाइनमेंट द्वारा अगर आपका परीक्षा होता है तो समझ लीजिए आपको और भी बढ़िया हो जाएगा, आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स सोच रहे होंगे कि सर असाइनमेंट का मतलब क्या, असाइनमेंट द्वारा कैसे परीक्षा लिया जाएगा, उसमें क्या प्रोसेसिंग होती है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं मालूम है। ठीक है, जो न्यू सेशन में एडमिशन लिए हैं। अब मैं आपको बताना चाहूँगा, सभी स्टूडेंट्स को बता दूँ कि असाइनमेंट द्वारा यानी 2500 से 3000 वर्ड में आपको एक मतलब, अ, लिखना होता है, ठीक है ना। सारे क्वेश्चन जो है आपको आंसर सहित लिखने होते हैं 2500 से 3000 वर्ड में। ठीक है, यानी आपका जो है 3 या 4 पेज या 5 पेज लगता है। ठीक है, वो असाइनमेंट का एक पेज बनता है University द्वारा, उसके बाद उस पेज पर आपको तीन से चार हज़ार, सॉरी दोस्तों, तीन चार पेज होते हैं जो 2500 से 3000 वर्ड में लिखने होते हैं। ठीक है, कई सारे University के कई सारे वर्ड होते हैं, जैसे कि 3000 वर्ड भी होते हैं, 3500 वर्ड भी होते हैं, वो सब वर्ड आपको लिखकर क्वेश्चन आंसर में बदलना होता है। उसके बाद वो जा, ले जाकर कॉलेज में सिर्फ जमा करना होता है। ठीक है, जमा करने के बाद आपका काम खत्म हो गया, उसी के आधार पर आपका रिजल्ट जो है प्रकाशित किया जाता है। दोस्तों, वीर कुंवर सिंह University के छात्रों 18-21 के जो स्टूडेंट्स थे जिनका पार्ट टू का परीक्षा हुआ है, असाइनमेंट के द्वारा ही हुआ है, आप लोगों को मालूम होगा। बहुत सारे University में असाइनमेंट के द्वारा परीक्षा लिया जाता है, ठीक है ना। तो अगर ये प्रोसेसिंग University द्वारा ली जाती है तब तो और भी बेहतर हो जाएगा, सभी स्टूडेंट्स के लिए बड़ी राहत हो जाएगी। ठीक है, लेकिन दोस्तों जहां तक बात करें परीक्षा को लेकर सेंटर द्वारा, वो परीक्षा आप लोगों का नहीं होगा किसी भी हाल में, पूरी तरह से रद्द कर दिया गया है। लगातार 2 से 3 हज़ार केसेस Bihar में आते आ रहे हैं, काफ़ी लोग जो है मर भी रहे हैं, ठीक है, मौत भी हो रही है, जिसको लेकर स्टूडेंट्स का बहुत ही स्टूडेंट्स पर यह बड़ा असर पड़ने वाला है, ठीक है ना। अब यहाँ पर बात करेंगे आपके सारी जन। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं Bihar कोरोना अपडेट। Bihar में कोरोना संक्रमण की रफ्तार हर दिन तेजी से होती जा रही है। सोमवार को राज्य में कोविड नाइन्टीन के 4000 से देख सकते हैं चार हज़ार सात सौ सैंतीस मामले सामने आए हैं। अकेले राजधानी पटना में देख सकते हैं पच्चीस सौ कोरोना पॉजिटिव आज मिले हैं। दोस्तों यहाँ पर बड़ी बात है, बिहार में सोमवार को एक बार फिर कोरोना वायरस का बड़ा विस्फोट हुआ। राज्य में आज कोरोना के सैंतालीस सैंतीस पॉजिटिव पाए गए हैं। ये सोमवार को लेकर मैंने आज आ, आज का मैं बता रहा हूँ मैं आपको, थर्सडे हो, फ्राइडे हो, सैटरडे हो या संडे हो, ठीक है, ये सारे रूटीन में सारे चीज़ें बता रहा हूँ कि जो इस तरह से रफ्तार चल रहा है जो कोरोना केस को लेकर। अब दोस्तों आप लोगों का यूनिवर्सिटी का पूरे तरह से जो है बंद होने वाला है और यूनिवर्सिटी पे बहुत ही बड़ा असर पड़ने वाला है। दोस्तों अब आपका सेशन जो है सब कुछ पीछे होगा, ठीक ना। यहाँ पर देखिए, हालांकि रविवार की तुलना में आज करीब देख सकते हैं तीन हज़ार संक्रमित कम है। रविवार को पाँच हज़ार बाईस पॉजिटिव मरीज मिले हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए, बताया जा रहा है चौबीस घंटे के दौरान यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि पच्चीस सौ छियासठ नए संक्रमित सामने आए हैं। यहाँ पर सबसे बड़ी बात है, कोरोना टेस्टिंग लगातार चल रहा है जोरों शोरों से। आप लोग यार इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपके ज़िले में कितने लोग संक्रमित पाए गए हैं नीचे मैसेज करके जरूर बताएं। बिहार के स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक राज्य के अड़तीस जिलों में कोरोना वायरस का संक्रमण फैल चुका है। सोमवार को पटना के बाद सबसे ज़्यादा कोरोना कोरोना संक्रमित छः जिलों में मिले हैं। मुजफ्फरपुर में दो सौ इक्यानवे पॉजिटिव सामने आए हैं, भागलपुर में 120 और गया में 141, नालंदा में 133 और जहानाबाद में निन्यानवे और बेगूसराय में 90 पॉजिटिव पाए गए हैं। एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर बहुत सारे हो चुके हैं, अब लाखों में जो है मरीज आ रहे हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये तो बहुत ही बुरा असर है। आपके यूनिवर्सिटी पर क्या क्या चीज़ें पाबंदी लगी है नीचे मैसेज करके ज़रूर बताएं और एक इस वीडियो को अपने निजी फ्रेंड दोस्तों को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सभी स्टूडेंट्स को पता लगना चाहिए, ठीक है ना। आज की इस वीडियो में हम यहीं से समाप्त करेंगे वीडियो को। यदि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो यार लाइक करो, चैनल पर न्यू हो तो Subscribe करो। बिहार से जुड़ी सभी जानकारी आपको मिलता रहेगा हमारे चैनल Maurya Guru Academy पर। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय वंदे।